Hi friends, welcome back to our channel. मैं हूं shweta singh। आप सब कैसे हैं? होप आप सभी अच्छे होंगे। और आज का जो ब्लॉग है वो मैं शाम से कंटिन्यू कर रही हूँ, क्योंकि ब्लॉग काफ़ी लंबा हो जाता है इसके लिए। तो चलिए मैं दिखाती हूँ, आज बनने वाला है बाटी दाल चोखा, वो भी उपले पे भून के, जैसे गांव में बनता है ना, आलू को भूना जाता है, बैगन टमाटर सब भून के बनता है, बिल्कुल उस तरीके से ही बनने वाला है। तो मैं दिखा देती हूँ क्या-क्या अरेंजमेंट हुई है यहाँ पे। तो ब्लॉग को पूरा देखिएगा, मैं दिखाती हूँ कि क्या अरेंजमेंट है चोखा भूनने का। सबसे पहले
एक बाल्टी में वो डब्बा ना डब्बे नल में से खोल के चार पांच डब्बा पानी डाल के जितना पानी चाहिए ना एक बाल्टी में डाल दो और डब्बा भी।
तो यहाँ पे चोखा भूनने की पूरी तैयारी हो रही है और हम लोग ये काम जो है टेरेस पे हो रहा है, टेरेस पे कर रहे हैं। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये चेयर लगा दी गई है ताकि हवा ज़्यादा ना लगे। और यहाँ पे एक बड़ा सा ट्रे है, लोखंड का ट्रे है, जिसके नीचे ईंटा रखा हुआ है। इसमें आग जलाई जाएगी और इसी में बैगन, आलू और टमाटर भुना जाएगा।
एक बाल्टी में आधा बाल्टी भर के वो डब्बा डाल के लेके आओ। नल है।
ये आप आग जलाने के लिए सब काट रहे हैं।
हम्म।
तो यहाँ पे ना जो दफ्ती वाला पार्ट होता है उससे काट के आग जलाई जाएगी, मतलब उसे काट के वो सब इस्तेमाल करके। ये कितना अच्छा बनाया है, ये किसने बनाया है? आपने?
हम्म।
वाह, ये सब कुछ ना मेरे हस्बैंड कर रहे हैं। <laughs> बहुत अच्छा बनाते हैं चोखा दाल बाटी तो मुझे बनाना है, मुझे बनाना है ना?
हम्म।
हाँ, बाटी मुझे बनाना है, चोखा और दाल इनको बनाना है। दाल तो नीचे फ्राई होगी, लेकिन यहाँ पे चोखा पूरा बनेगा भून के। ये देखिए बड़ा सा ट्रे है, उसमें उपली रख के आग जलाया जाएगा। सारा अरेंजमेंट हो चुका है। ये आलू बैंगन टमाटर भी इधर आ गया है। मुझे तो ये चेयर का लग रहा है, वाह कितना अच्छा बना है, हवा ना लगे।
हवा नहीं है।
हम्म। और यहाँ पे आग जल चुकी है और बहुत ज़्यादा हवा भी चल रही थी ऊपर, तो वैसे भी हवा लगती ही है, जब हवा नहीं भी चलती है तब भी हल्की हल्की आती है। और इस टाइम पे तो शाम के टाइम बहुत ज़्यादा हवा चल रही थी और काफ़ी धुआं धुआं सा भी हो गया था। तो थोड़ा सा ना ये जब जल चुका है तो इसमें आलू डाला जा रहा है। हालांकि इसका उतना आइडिया नहीं था, फिर हमने मम्मी को कॉल किया, फिर उनसे पूछा, उन्होंने बताया नहीं। थोड़ा सा जब जल जाएगा उसके बाद इसमें, अ, आलू बैंगन जो भी डालना होगा वो डाला जाएगा। तो सबसे पहले आलू भुना जाएगा, उसके बाद बैंगन और टमाटर बाद में डाला जाएगा।
तो ये आप देख सकते हैं इसमें आलू डाल दिया गया है और फिर उसके बाद इसे जिस तरीके से भूनना होगा भुना जाएगा, क्योंकि अब मैं चली जाऊंगी नीचे। नीचे मुझे जो प्रिपरेशन करनी है इन सब की वो करूँगी। ऊपर हस्बैंड ये सब देख रहे हैं, साथ में शेफाली भी है, वॉचमैन को भी बुलाया है। तो यहाँ पे ना मैं दाल भिगा के रखी थी, अच्छे से धुल ली हूँ। अब मैं गैस पे रख दी हूँ, उसमें थोड़ा सा हींग डाला है और नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। फ्रेंड्स, आज मैं जो दाल बना रही हूँ वो बिल्कुल जैसे पहले बनती थी ना, एकदम ट्रेडिशनल तरीके से, कुकर में नहीं बना रही हूँ। तो ये सब डालने के बाद इस पर ढक्कन रख देंगे और यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बनाया जा रहा है। दाल को मैंने ढक दिया है और अब ना मैं फटाफट आटा गूँथूँगी। तो यहाँ पे मैंने आटा लिया है, उसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक। नमक डालने के बाद इसमें डाल दूँगी आधा चम्मच के लगभग बेकिंग सोडा। वो डालने के बाद इसमें चार से पाँच चम्मच के लगभग डालूँगी देसी घी। देसी घी को थोड़ा सा गर्म कर लिया है। वो डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, जैसे हम लोग मैन देते हैं बिल्कुल वैसे ही। तो यहाँ पे मैं इसे मिक्स कर रही हूँ, ऐसे ही मिक्स करके उसके बाद ना थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आटा गूँथना है और थोड़ा सा ना जैसे हार्ड रहेगा, ये सख्त आटा गूँथा जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से गूँथा गया है। मैंने उसे ढक के रख दिया है थोड़ी देर के लिए। और यहाँ पे ना अब मैं दिखा रही हूँ दाल हमारी जो है वो उबलने वाली है। तो ऊपर ना ये वाइट वाइट सा आपको दिख रहा होगा, ये ना बहुत ज़्यादा नुकसान करता है। कुकर की दाल बहुत नुकसान करती है, पहले के ज़माने में इस तरह से ही बनती थी। और इसका जो ये वाइट वाला है ना ऊपर दिख रहा, उसे निकाल के अलग कर देंगे और उसे फेंक दिया जाएगा, इसका कोई यूज़ नहीं है। तो ये जो तरीका है ना, जैसे पहले बनती थी दाल ना उस तरीके से, और कुकर में बनती है, ये सब तो उसी में मिक्स हो जाता है ना। आजकल इसी की वजह से ना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है बॉडी में। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आ, मतलब बढ़ती घटती रहती हैं। यूरिक एसिड जैसे मान लीजिए, एक ये भी रीज़न है। इस तरह से अगर आप दाल बनाएंगे ना तो जिसको यूरिक एसिड की प्रॉब्लम होती है, जिसका बढ़ जाता है, उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ज़्यादातर इसी तरह से बनानी चाहिए, थोड़ा टाइम तो लगता है लेकिन बहुत ज़रूरी है। दाल पक रही है तो मैं थोड़ा लहसुन वगैरह काटूंगी साथ में इसमें डालने के लिए। और यहाँ पे मैं ऊपर आ गई थी ना, आलू भुन चुका था तो इन्होंने बोला था चेक कर लो, तो मैं ऊपर आई देखने के लिए। फिर आलू पूरा भुना हुआ था तो मैं लेके जाऊंगी साथ में नीचे। और ना फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं टमाटर और बैगन भी इसमें डाल दिया गया है भुनने के लिए। और आलू मैं लेके नीचे चली जाऊंगी। उसके बाद ना दाल फ्राई की और chokha की जो प्रिपरेशन है वो सब मैं करूँगी, क्योंकि अब अंधेरा होने मतलब वाला है।
तो अब मैं आ गई हूँ नीचे, थोड़ा सा मैंने लहसुन काटा है, थोड़ा सा हरी मिर्च काटी है, टमाटर काटा है दो दो प्याज। ये तो हम दाल में ऐसे ही डाल के पकाएंगे क्योंकि बाटी वाली जो दाल बन रही है वो तो आप सब जानते ही हैं कि बिल्कुल अलग तरीके से बनती है। तो यहाँ पे ना अब मैं इसमें डाल दूँगी हल्दी और उसके बाद थोड़ा सा सरसों का तेल डालूँगी, क्योंकि हम लोग जब अपने घर पे बाटी दाल चोखा बनाते हैं, बाटी वाली दाल बनाते हैं ना, तो इस तरह से ऊपर से डालते हैं सरसों का तेल दाल में भी। और अब ना जो मैंने प्याज, टमाटर, मिर्चा और लहसुन काट के रखा था वो हम इसमें डाल देंगे। तो ये सारा इसमें डालेंगे और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और वापस से इसे हम ढक देंगे, ढक ढक के पकाएंगे। इस तरीके से ना दाल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है अगर इसे ऐसे ही धीमी धीमी आंच पे पकाया जाए, और टेस्टी भी बहुत ज़्यादा होती है। तो अब मैं इसे ढक दूँगी और उसके बाद फिर ना अभी मुझे दाल फ्राई करने के लिए जो चीज़ें काटनी है और चोखा के लिए जो काटनी है वो सब मैं रेडी करूँगी। तो यहाँ पे ना दाल को मैं वापस से थोड़ी देर बाद इसका ढक्कन हटा के देखी हूँ, ये अच्छे से पक रही है। अब इसे मैं धीमी आंच पे छोड़ दूँगी, बस बीच-बीच में इसे खोल के एक से दो बार चलाती रहूँगी। तो बस ऐसे ही ये बनेगी दाल। और ये आप देख सकते हैं थोड़ी देर बाद मैंने ढक्कन हटाया है और ये दाल जो है ना काफ़ी हद तक पक चुकी है। और इसे बार-बार ऐसे ही ढक ढक के पकाएंगे तो जो थोड़ी सी कसर बाकी है ना वो भी पूरी हो जाएगी। और इस तरीके से दाल टेस्टी भी बनती है, हेल्दी भी रहती है। और यहाँ पे ना मैंने सब कुछ काट के रेडी कर लिया है, जैसे दाल फ्राई करने में जितना यूज़ होगा और चोखा बनाने के लिए जितना यूज़ होगा। और दाल फ्राई तो हस्बैंड बनाएंगे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाते हैं। तो मैं बता देती हूँ आप सबको कि मैंने क्या-क्या लिया है यहाँ पे दाल फ्राई बनाने के लिए और चोखा बनाने के लिए, जो कि मैंने सब कुछ रेडी करके रखा है। यहाँ पे ना मैंने ढेर सारे प्याज को बारीक चॉप किया है और यहाँ पे तीन से चार टमाटर हैं। तो ये जो प्याज है ना ये आधा चोखे में जाएगी, आधा दाल फ्राई में जाएगी। टमाटर हम जो तीन से चार छोटे-छोटे काटे थे ना वो दाल फ्राई में पूरा जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं खूब सारा है बारीक कटा हुआ अदरक और बारीक कटा हुआ लहसुन, ये भी आधा चोखे में यूज़ होगा, आधा दाल फ्राई में यूज़ होगा। और खूब सारा हरा धनिया है। तो दोनों चीज़ की प्रिपरेशन मैंने एक साथ में ही करके रखी है। तो ये है देखिए ढेर सारा हरा धनिया, मूली है जिसे हम बाद में ग्रेट करके चोखे में डालेंगे। और उसके बाद यहाँ पे हरा लहसुन है बारीक कटा हुआ और हरी मिर्च है, मतलब कुटी हुई हरी मिर्च है। तो ये सारी प्रिपरेशन हो चुकी है। और ये जो हमारी दाल है ना वो खोल के देख लेते हैं, दाल हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। मैं इसको एक बार चला के दिखाती हूँ आप सबको।
तो ये आप देख सकते हैं दाल काफ़ी अच्छे से पक चुकी है और इसे ना ऐसे ही अच्छे से खूब मिक्स करते हुए चलाना है। और इस तरीके से दाल बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और बाटी वाली जो दाल होती है वो तो वाकई में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। मेरे घर पे ना ये दाल बाटी चोखा अक्सर हम लोग बनाते हैं, सबको बहुत पसंद आता है। तो आज इसे ना कुछ लोगों को टेस्ट कराना था, बहुत से लोगों ने रिक्वेस्ट की थी कि नहीं हम लोग भी टेस्ट करेंगे। तो हमने एक दिन डिसाइड किया कि नहीं हम लोग बनाएंगे तो फिर आप सबको टेस्ट कराएंगे। तो दाल रेडी हो चुकी है। अब ना ये आटा जो मैंने ढक के रखा था इसे मैं थोड़ा सा अच्छे से गूँथ लूँगी, उसके बाद हम इसकी बाटी बनाएंगे। तो ये बाटी का आटा बिल्कुल रेडी हो चुका है। थोड़ा सा मैं इसे ऐसे मसल लूँगी, उसके बाद फटाफट मैं बाटी बनाऊँगी। तो थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना था ना, तो इसके लिए मैंने कुछ बा-, मतलब थोड़ी सी बाटी जो है वो कढ़ाई में बनाई है, थोड़ी सी बाटी अवन में बनाई है। तो बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो गया था। मैं दोनों आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पे ना मैं बाटी फटाफट बना रही हूँ। तो कढ़ाई मैंने पहले ही रख दी है प्री हीट होने के लिए। तो अब मैं इसका ढक्कन हटाऊंगी और इसमें ना मैं बाटी रख दूंगी। और इस तरह से ना अगर आप अवन वगैरह नहीं यूज़ करते हैं तो आप कढ़ाई में भी ना बाटी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो बस यहाँ पे ना कढ़ाई धीमी आंच पे ही मैंने रखी है, उसमें ये बाटी को डाल देंगे। हालांकि मैं अक्सर बनाती हूँ ना, मैं एक साथ ढेर सारी बाटी डाल रही हूँ, लेकिन अगर आप सब फर्स्ट टाइम, फर्स्ट टाइम इसे ट्राई कर रहे हैं ना तो एक साथ में कम डालिएगा, क्योंकि ये ना फिर ना आपस में थोड़ा चिपक जाता है, तो थोड़ा सा इसे छुड़ाना पड़ता है, जो कि आगे वीडियो में आप सब देखेंगे ही। तो यहाँ पे ना मैं इसमें डाल दी हूँ बाटी और इसका ढक्कन लगा दी हूँ और थोड़ी देर बाद ढक्कन हटा के देखेंगे। और दूसरा जो है वो अवन में मैंने डाला है, अवन में भी ये आप देख सकते हैं बाटी हमारी बन रही है। तो अब मैं इसका ढक्कन हटाती हूँ और इसे फटाफट से पलट लेना है। तो मैंने ढेर सारा एक साथ में डाला था ना, तो इसके लिए अभी आप देखेंगे कि ये बीच-बीच में ना चिपक रहा है। तो मैं दो चार बाटी निकाल के अलग कर दी थी, फिर इसको पलट ली हूँ। फिर वापस से जो मैंने निकाला था वो भी इसमें डाल दूँगी। और बस ऐसे ही ना पाँच दस मिनट पे खोल खोल के इसे उलट पलट के पकाना है। तो इस तरह से ना आप कढ़ाई में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बाटी बना सकते हैं। तो थोड़ी देर के लिए मैंने इसे ढक दिया है और आंच को बिल्कुल धीमी ही रखना है। और इधर जो अवन में मैंने बाटी बना रखी थी वो मैंने निकाला है, अब इसे मैं पलट दूँगी। और अवन में जो है वो तो बहुत ही जल्दी बनता है, ये ना दस मिनट में ऐसा हो गया था, तो अब मैंने इसको पलट दिया है। फिर से दस मिनट में ऐसे डाल दूँगी तो ये बाटी बिल्कुल रेडी हो जाएगी।
बहुत ही कम टाइम में बनती है और ये वाली जो है इसमें टाइम लगता है। लेकिन ये ध्यान रखना है कि आप ना पाँच से दस मिनट के बाद इसे खोल के पलटते रहना है और गैस की जो हीट है वो बिल्कुल कम पे ही रखनी है। और दूसरे साइड ना मैं बैगन भून रही हूँ क्योंकि बैगन ऊपर भुना गया था लेकिन थोड़ा सा ना वो कच्चा लग रहा था बीच से, तो मैं गैस पे थोड़ा सा और पका रही थी उसे। और ये ना अवन वाली बाटी हमारी बिल्कुल रेडी है, ये आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है ना, बहुत ही कम टाइम में बनी। और ये कढ़ाई वाली अभी बन रही है। तो बस इसे पाँच से दस मिनट बीतने के बाद मैं ऐसे ही दोनों साइड से इसे पलट पलट के पका रही हूँ। तो ये है कि इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है और अवन में तो बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो बस बीच बीच में ना पाँच से दस मिनट के बाद आपको ऐसे ही पलटते रहना है। तो धीमी धीमी आंच पे ये भी बाटी बन के तैयार हो जाएगी और कलर आप देख ही रहे हैं कि कितना अच्छा आया है ना। तो बस यही बहुत ही सिंपल सा तरीका है, इस तरीके से आप बाटी आराम से घर पे बना सकते हैं। और यहाँ पे थोड़े थोड़े टाइम पे मैंने किया, बाटी ये भी रेडी हो चुकी है। और दूसरी साइड ना हस्बैंड दाल फ्राई कर रहे हैं। तो बाकी चीज़ें जो है वो सब मैं आपको दिखाऊंगी। तो इसमें आप देख सकते हैं अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और टमाटर, प्याज सब डाला गया है। थोड़े से इसमें गरम मसाले डाले गए हैं, लाल मिर्च का पाउडर भी है। और इधर मेरी बाटी अवन वाली पूरी रेडी हो चुकी है। और जो मैं कढ़ाई में बनाई थी वो भी बिल्कुल रेडी है, ये आप देख सकते हैं दोनों बाटी तैयार है। अब फटाफट से दाल फ्राई होगी, मतलब हो रही है दाल फ्राई। उसके बाद हम इसमें दाल ऐड करेंगे। और chokha भी मैं आपको दिखाती हूँ, chokha भी बन के रेडी है। तो ये मसाला रेडी है, अब इसे दाल में डाला जाएगा। और इस तरह से ये दाल जो होती है बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो जब भी बाटी chokha बनाएं इस तरीके से दाल ज़रूर बनाएं, आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पे ना अभी कढ़ाई को क्लीन करने के लिए थोड़ा सा इसमें दाल डाला जा रहा है और मसाला पूरा दाल वाले टोप में डाल दिया गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पूरी दाल बन के रेडी है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है देखने में, ये बहुत ही ज़्यादा यम्मी लग रही है ना।
और ना ये chokha भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो दाल बाटी chokha तैयार है। आ जाइए आप सब भी खाने के लिए। कौन-कौन इसे खाना पसंद करता है ज़रूर कमेंट में बताइएगा। तो सबने खाना खा लिया है और ये है मेरी प्लेट, मैं जा रही हूँ खाने। तो आप सब भी आइए मेरे साथ एंजॉय करिए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था ये, सबने खाया, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ब्लॉग अच्छा लगे लगा होगा तो like करिए।
तो गाइस होपफुली आपको आज का व्लॉग या रूटीन जो भी हो आपको पसंद आया। और अगर पसंद आया तो like करें, share करें, बेल आइकन को ऑन करें और अपना सेहत बनाए रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.